नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे एक mobile recharge commission app के बारे में जिसका नाम है direct pay for you. इस ऐप से आप अपना या किसी दूसरे व्यक्ति का mobile recharge कर ढेर सारा पैसा कमा सकते हैं। आप जितना ज़्यादा Recharge करेंगे उतना ही ज़्यादा आप पैसा कमा पाएंगे। direct pay4u आपको हर Recharge पर साढ़े तीन परसेंट का कमीशन देता है। दोस्तों, सबसे पहले आप प्रूफ देख लीजिए, मैंने direct pay4u से बहुत से नंबरों पर Recharge किया है, Recharge सक्सेसफुल भी हो गया है और मुझे Recharge पर साढ़े तीन परसेंट का कमीशन भी मिला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने इस नंबर पर पाँच सौ उन्यासी रुपये वाला Recharge मात्र पाँच सौ अट्ठावन रुपये चौहत्तर पैसे में किया है। इस Recharge पर मुझे बीस रुपये छब्बीस पैसे कमीशन मिला है और सेम यही Recharge मैंने दूसरे नंबर पर किया और उस पर भी मुझे बीस रुपये छब्बीस पैसे मिला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने एक नंबर पर दो सौ निन्यानवे रुपये वाला Recharge दो सौ अट्ठासी रुपये चौवन पैसे में किया है। इस Recharge पर मुझे लगभग साढ़े दस रुपये मिला है। आप किसी भी मोबाइल नंबर पर कोई भी Recharge करिए, आपको उस Recharge पर साढ़े तीन परसेंट का कमीशन मिलेगा। direct pay4u से mobile recharge कैसे करते हैं, चलिए बताता हूँ। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से direct pay4u app को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद ओपन करना है। ओपन करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। मैं इंग्लिश को सेलेक्ट कर लेता हूँ। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में आपको सभी सर्विसेज के बारे में बताया गया है। आपको नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद डन पर क्लिक करना है। परमिशन पर क्लिक करना है। वाइल यूजिंग the app पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है और लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। अगर ओटीपी ऑटोमेटिक फिल नहीं होता है तो आपको फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अपना नाम डालना है, जैसे पैन कार्ड पर है। यहाँ पर ईमेल डालना है। यहाँ पर पिन कोड डालना है। उसके बाद रजिस्टर पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में एक्सेप्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको एक्सेप्ट पर क्लिक करना है। एक्सेप्ट करते ही यहाँ पर सक्सेस लिखा आ जाएगा। आपको ओके पर क्लिक करना है। अब आपको पिन सेट करना होगा। यहाँ पर कोई भी चार अंक का पिन डाल देना है और सेट पिन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा और ओटीपी वेरिफिकेशन भी हो जाएगा। ओटीपी वेरिफिकेशन होने के बाद आपको देखने को मिलेगा सक्सेस। आपको ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज का इंटरफेस आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। यहीं से आप सब काम कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऐड मनी का सेक्शन देखने को मिलेगा, Recharge का सेक्शन देखने को मिल जाएगा।
Recharge करने से पहले आपको direct pay4u के वॉलेट में पैसा ऐड करना होगा। पैसा ऐड करने के लिए ऐड मनी पर क्लिक करना है, यूपीआई पर क्लिक करना है, यहाँ पर अमाउंट डालना है, जितना अमाउंट आप ऐड करना चाहते हैं। अमाउंट डालने के बाद ऐड मनी पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके फ़ोन में जितने भी यूपीआई एप्लीकेशन होंगे यहाँ पर आ जाएंगे। आप जिस भी यूपीआई एप्लीकेशन से पैसा ऐड करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर लेना है। मैं फ़ोनपे पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद पे पर क्लिक करना है। अब आपको यूपीआई पिन डालकर पेमेंट कर देना है। यहाँ पर देखिए हमारा पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है। आपको डन पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों मैसेज भी आ गया है और हमारे वॉलेट में पैसा सक्सेसफुल ऐड हो गया है। अब आपको होम पेज पर आना है। यहाँ पर चेक बैलेंस का सेक्शन देखने को मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप अपने वॉलेट का बैलेंस देख सकते हैं। मोबाइल नंबर पर Recharge करने के लिए Recharge पर क्लिक करना है। उसके बाद mobile recharge पर क्लिक करना है। यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है जिस नंबर पर आप Recharge करना चाहते हैं। मोबाइल नंबर डालते ही अमाउंट डालने का ऑप्शन आ जाएगा। आप जितने भी रुपए का Recharge करना चाहते हैं यहाँ पर अमाउंट डाल देना है। आप स्पेशल ऑफर पर क्लिक करके सभी प्लान को देख सकते हैं। आप जिस भी प्लान का Recharge करना चाहते हैं उस पर क्लिक करना है। उसके बाद Recharge पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपसे कह रहा है कि एक बार नंबर को चेक कर लीजिए सही है या गलत। अगर नंबर सही है तो कंटिन्यू पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका Recharge सक्सेसफुल हो जाएगा। सो दोस्तों इस तरह से आप mobile recharge कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ मुझे इस Recharge पर कितना रुपया कमीशन मिला है। आपको होम पेज पर आना है, रिपोर्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में आपको बैलेंस देखने को मिल जाएगा। आपके वॉलेट में जितने भी बैलेंस होंगे यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अभी हमारे वॉलेट में पच्चीस रुपये छियासी पैसे हैं। दोस्तों जब मैंने अपने वॉलेट में पैसा ऐड किया था तब हमारे वॉलेट में पाँच सौ चौरासी रुपये साठ पैसे थे। पाँच सौ चौरासी रुपये में से मैंने पाँच सौ उन्यासी रुपये का Recharge कर लिया है और अभी आप देख सकते हैं हमारे वॉलेट में पच्चीस रुपये छियासी पैसे हैं। लगभग दोस्तों मुझे इस Recharge पर बीस रुपये छब्बीस पैसा मिला है। आप ऑल ट्रांजैक्शन रिपोर्ट पर क्लिक करके हिस्ट्री देख सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिए पाँच सौ उन्यासी रुपये वाला Recharge मैंने पाँच सौ अट्ठावन रुपये चौहत्तर पैसे में किया है और मुझे इस Recharge पर बीस रुपये छब्बीस पैसे मिला है। सो दोस्तों इस तरह से आप mobile recharge karke paise kamaye सकते हैं।